नमस्कार, स्वागत है LNMU Notes में। LALIT NARAYAN MITHILA UNIVERSITY DARBHANGA LNMU Darbhanga ने PG SESSION 23 से 25 के सेकेंड सेमेस्टर MA MSc MCOM का EXAMINATION FORM भरने का date, एग्ज़ाम का date, एग्ज़ाम सेंटर, सारा चीज़ जो है वो जारी कर दिया गया है। इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि आप लोगों का जो एग्ज़ाम फॉर्म का लिंक ACTIVE किया गया है वो लिंक जो है वो अगर आपके पास ऑफिशियल लिंक है तो वहाँ पे जाके आप Login कर सकते हैं। फिर जो एग्ज़ाम फॉर्म भरने का प्रोसेस है वो आप देख सकते हैं, या फिर आप जो है वो यहाँ पे lnmunotes.in पे आ सकते हैं। गूगल में कहीं, क्रोम में कहीं पे भी आप जो है वो सर्च कीजिएगा lnmunotes.in, या फिर डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया गया है डायरेक्ट आपको पोस्ट का लिंक दिया गया होगा, वहाँ पे क्लिक करके आप जो है वो यहाँ पे आ सकते हैं। PG semester second exam form online apply के लिए लिंक ACTIVE, बाकी सारा जानकारी यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। तो इस पोस्ट पे हम लोग क्लिक करेंगे, ऐड आता है तो आप इसको हटा दीजिए, सिंपल सा बात है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे सारा जानकारी दे दिया गया है कि एग्ज़ाम कब से कब तक स्टार्ट होगा। हिंदी पे क्लिक, हिंदी में पढ़ने के लिए जो है वो यहाँ पे बटन दिया गया है, इस पे आपको क्लिक करना होगा, ठीक है। तो ये जो पोस्ट है इंग्लिश में लिखा हुआ है वो हिंदी में बदल जाएगा। उसके बाद आप सारा जानकारी यहाँ पे खुद से भी पढ़ सकते हैं। 22 तारीख से एग्ज़ाम स्टार्ट हो रहा है, तीन, बाईस अगस्त से एग्ज़ाम स्टार्ट होगा, 3 सितंबर तक चलेगा, जिसका जानकारी आपको पिछले वीडियो में दे दिया गया है। स्क्रीन पे आपको एक थंबनेल दिख रहा होगा, जो एग्ज़ाम date जो यूनिवर्सिटी के द्वारा नोटिस जारी किया गया है उस चीज़ के बारे में जानकारी दिया गया था। तो एग्ज़ाम फॉर्म कब से कब तक चलेगा, तो यहाँ पे सारा जानकारी आपको दे दिया गया है। एग्ज़ाम फॉर्म जो भरने का date है यहाँ पे देखिए, एग्ज़ाम फॉर्म जो है वो 6 अगस्त से स्टार्ट हो रहा है, आपका 9 अगस्त तक चलेगा। यानी कि जो एग्ज़ाम फॉर्म भरने का date है बिना फ़ाइन के साथ, बिना फ़ाइन के साथ जो है वो आप 6 अगस्त से 9 अगस्त तक भर सकते हैं। उसके बाद लेट फ़ाइन के साथ 10 और 11 अगस्त को भर सकेंगे एग्ज़ाम फॉर्म। एग्ज़ाम फ़ी के बारे में बात करें तो 557, ठीक है, 557, 557 या 600 के आसपास आपको एग्ज़ाम फॉर्म भरने का जो खर्चा है वो आएगा। डॉक्यूमेंट के बारे में बात करें तो यूज़र आईडी password आपको रेडी रखना पड़ेगा। फ़ोटो सिग्नेचर अगर आप बदलना चाहें तो, तो ही रेडी रखना पड़ेगा, या फिर बाकी जो डॉक्यूमेंट है कुछ ज़रूरत नहीं पड़ेगा। registration number उनको ज़रूरत पड़ेगा जो इस बार रजिस्ट्रेशन करवाए हैं, जो पहले से रजिस्ट्रेशन करवाए हुए हैं, जो एग्ज़ाम फॉर्म भरते वक्त registration number भरे हुए थे वो उनको कोई दिक्कत नहीं है। जो एग्ज़ाम फॉर्म भरते वक्त registration number नहीं आया हुआ था और जीरो लिख दिए थे उनको registration number का ज़रूरत पड़ेगा। तो आगे सारा जानकारी आपको बता ही दिया गया है, तो फिर वीडियो में देख लेते हैं कि फॉर्म भरना कैसे है। तो नीचे आइएगा तो नोटिस भी मिलेगा उसको, थोड़ा सा नीचे आइए, यहाँ पे देखिए click here for PG semester two exam form लिखा हुआ है, इस पे आपको क्लिक करना है। इस पे लिंक पे जो क्लिक कीजिएगा तो आप जो है वो वेबसाइट पे आ जाइएगा, ठीक है। बटन पे क्लिक करने के बाद आपको कुछ ऐसा जो है वो वेबसाइट खुलेगा। ये यूनिवर्सिटी का ऑफिशियल वेबसाइट है जहाँ पे पीजी का जो है वो ऑनलाइन वाला काम होता है, यानी एग्ज़ाम फॉर्म भरा जाता है, एडमिट कार्ड आता है, फिर रिजल्ट चेक होता है, इसी वेबसाइट से सारा काम पीजी का, ठीक है। फर्स्ट से फोर्थ सेमेस्टर तक, फर्स्ट सेकेंड थर्ड फोर्थ सबका जो है वो हर सेशन का ये सारा चीज़ जो है वो जब से ऑनलाइन हुआ है तो तब से सारा काम इसी वेबसाइट से किया जा रहा है, चाहे कोई भी सेशन हो, आप कोई भी सेमेस्टर हो। स्टूडेंट Login पे आपको क्लिक करना है। स्टूडेंट Login पे क्लिक करने के से पहले आप जो है यूज़र आईडी password रेडी रखिएगा। ज़्यादातर केस में आपका यूज़र आईडी और password क्या है, आप, आपका जो है वो यूनिवर्सिटी रोल नंबर, जो कि आपको एडमिट कार्ड पे लिखा हुआ दिख जाएगा, university roll number first semester का, जैसे आपने एग्जाम फॉर्म Login किया हुआ था सेम वैसे ही आपको क्या करना है, स्टूडेंट Login पे क्लिक करके और यहाँ पे आपको क्या करना है, अपने यूज़र आईडी और password डाल के जो है वो Login करना है, साइन इन करना है। साइन इन करने के बाद जो है वो कैसे आपका ऑप्शन क्या चुनना है, उसके बाद क्या क्या जो है वो डिटेल भरना है, ये सारा चीज़ आपको जो है वो दिखा दिया जा रहा है। तो हम लोग साइन इन करते हैं, उसके बाद आगे बढ़ते हैं। साइन इन करने के बाद आपको कुछ ऐसा ऑप्शन दिखाई देगा। तो देखिए रेगुलर और स्टूडेंट, रेगुलर स्टूडेंट यानी तेईस पच्चीस सेशन के स्टूडेंट और जो एक्स रेगुलर स्टूडेंट है Semester 2 के, यानी जो पिछले सेशन के स्टूडेंट है सेकेंड सेमेस्टर में प्रमोट हो गए थे और फिर से आप जो है वो सेकेंड सेमेस्टर का एग्ज़ाम देंगे, तो आपके पास जो है वो अपना मार्कशीट पहले रख लीजिएगा, क्योंकि मार्कशीट से ही आपको पता चलेगा कि कितने सब्जेक्ट का आपको एग्ज़ाम फॉर्म भरना है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको मार्कशीट अपने साथ रख लीजिएगा, सेकेंड सेमेस्टर का जो प्रमोटेड वाला मार्कशीट होगा, या फिर आप जानकारी में रख लीजिएगा पहले कि कितना एग्ज़ाम फॉर्म भरना है जो सेकेंड सेमेस्टर में प्रमोटेड थे पुराने स्टूडेंट। और नए स्टूडेंट को तो कोई दिक्कत नहीं है, नए स्टूडेंट जैसे फॉर्म भरेंगे सब कुछ जो है वो उनको कुछ करना नहीं है, सब कुछ उनको जो है वो दिया ही हुआ है, बस उसको सेव करते हैं और आगे बढ़ते रहना है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग अगर बात करें तो देखिए दो दो ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा होगा, एग्जाम फॉर्म का ऑप्शन और बैक एग्जाम फॉर्म का ऑप्शन। तो ये बैक एग्जाम फॉर्म का ऑप्शन वो वाले स्टूडेंट चूज़ करेंगे जो एक्स रेगुलर स्टूडेंट है। एक्स रेगुलर स्टूडेंट है वो बैक एग्जाम फॉर्म का जो है वो ऑप्शन चूज़ करेंगे। और ऑप्शन अगर आज नहीं खुलता है तो एक दिन इंतजार कीजिए। देखिए छः अगस्त से लेके छः अगस्त से लेके नौ अगस्त तक जो है वो आपको फॉर्म भरने का date है बिना फाइन के साथ। तो आप सात मतलब सात के शाम तक, सात अगस्त के शाम तक, ठीक है, उसके बाद नहीं तो आठ आठ अगस्त को, ठीक है, सात अगस्त को नहीं तो आठ अगस्त को जो है वो आप Login करके चेक कर सकते हैं। आप अभी मतलब आज भी जो है वो सुबह शाम कभी भी जो है वो Login करके चेक सक, चेक कर सकते हैं। अगर आपका फॉर्म खुल जाता है तो भर लीजिए, अगर नहीं खुलता है तो बस एक से दो दिन आपको इंतजार करना पड़ता है। तो छः से स्टार्ट हुआ है तो सात या आठ को ही मतलब जो है वो खोल दिया जाता है बैक एग्जाम फॉर्म के लिए भी, ठीक है। तो एक्स रेगुलर भी एक्स रेगुलर वाले स्टूडेंट इस ऑप्शन को चुनेंगे और रेगुलर वाले स्टूडेंट यानी सेशन तेईस से पच्चीस वाले स्टूडेंट जो है वो एग्जाम फॉर्म पे क्लिक करेंगे। तो हम लोग क्या करते हैं, एग्जाम फॉर्म पे क्लिक करते हैं। एग्जाम फॉर्म पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए नीचे आ जाएगा आपको जो आपका ऑनर्स है वो आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद फर्स्ट सेमेस्टर का जो आपने एग्ज़ाम फॉर्म भरा था वो यहाँ से देख सकते हैं। सेकेंड सेमेस्टर का एग्ज़ाम फॉर्म भरने का यहाँ पे आपको कॉलेज का नाम है और इसके आगे देखिए एक एडिट और व्यू के नीचे यहाँ पे देखिए एक आइकन बना हुआ है एग्ज़ाम फॉर्म भरने का, यानी एडिट करने का या फिर देखने का। तो ये हो गया आप लोगों का ऑप्शन। तो इस पर आपको क्या करना है, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक कीजिएगा तो आपका फॉर्म खुलेगा। फॉर्म खुलने के बाद यहाँ चार स्टेप मेन है, ठीक है, जिसमें सबसे मेन एक ही स्टेप है सब्जेक्ट वाला। तो पहले हम लोग देख लेते हैं पहला क्या स्टेप है, पहला क्या स्टेप है आपके पास, एप्लीकेंट डिटेल्स। जो भी डिटेल आपने भरा हुआ, पहले भरा हुआ था वही सारा डिटेल आपको दिखाई देगा। अगर उसमें कुछ बदलना होगा तो उसको आप चेक कर लीजिएगा, जो भी एडिट करना होगा वो फिर से भर लीजिएगा, ठीक है। मतलब नाम, एड्रेस वगैरह ये सारा चीज़, registration number, रोल नंबर, ये सारा चीज़। उसके बाद एकेडमिक डिटेल, जिसमें आपका ग्रेजुएशन का डिटेल होगा या फिर कोई अदर कोर्स आपने किया होगा तो वो, मतलब ग्रेजुएशन बीए, बीएससी, बीकॉम जो भी किया है वो तो आपने पहले भरा ही हुआ है, तो वो भरा हुआ ही मिलेगा, उसको भरना नहीं है, बस चेक कर लेना है। फोटो सिग्नेचर जो पहले आपने अपलोड किया हुआ है वही आपको दिखाई देगा, अगर चेंज करना है तो दूसरा अपलोड कर लीजिएगा। बात रहता है, मेन बात रहता है आपका सेलेक्ट सब्जेक्ट के बारे में। सेलेक्ट सब्जेक्ट, वो सब्जेक्ट सेलेक्ट करना है, मतलब उस वहाँ पे आपको दो ऑप्शन दिखाई देगा। एक होता है सेमेस्टर जीरो टू वाला ऑप्शन दिखाई देगा और एक दिखाई देगा सेकेंड सेमेस्टर वाला ऑप्शन। तो आपको सेकेंड सेमेस्टर वाला ऑप्शन चूज़ करना है। हम लोग धीरे धीरे आगे बढ़ते हैं, उसके बाद बताते हैं आपको क्या करना है। सबसे पहले यहाँ पे देखिए एप्लीकेंट डिटेल पे क्लिक करना है। एप्लीकेंट डिटेल पे क्लिक करने के बाद आपको जो, जो भी चीज़ यहाँ पे डिटेल फिल करना है वो आप फिल कर लीजिएगा। अपना नाम, पिताजी का नाम, फिर date of birth, mother's name, ये सारा ये सारा चीज़ जो है वो फिलअप कर लीजिएगा। ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर सब तो वेरीफाइड ही होगा, वो तो चेक ही है। उसके बाद देखिए यहाँ पे एक चीज़ आपको ध्यान रखने वाला ये है, जो नए स्टूडेंट है, नए स्टूडेंट कहने का मतलब क्या, जो दूसरे यूनिवर्सिटी से आए हुए थे और इस बार पीजी में रजिस्ट्रेशन करवाए हैं, जो दूसरे यूनिवर्सिटी से आए थे या फिर इस बार जो भी यूनिवर्सिटी में रजिस्ट्रेशन करवाए हैं, नया से रजिस्ट्रेशन जिनका हुआ है, उनको यहाँ पे registration number भरना होगा। जिनका रजिस्ट्रेशन यहाँ पे नंबर यहाँ पे कुछ नहीं होगा, जीरो लिखा होगा, तो यहाँ पे आपको वो registration number भरना है। और registration number आपको मिलेगा कहाँ से, तो आप कॉलेज चले जाइएगा, अपने कॉलेज, और कॉलेज में जब आप रजिस्ट्रेशन स्लिप आप दिखाइएगा कि जो PG SESSION 23-25 का रजिस्ट्रेशन हुआ था उसका रजिस्ट्रेशन आया है या नहीं आया है, ठीक है। अगर उन लोगों ने कहा कि रजिस्ट्रेशन स्लिप नहीं आया हुआ है तो आप यहाँ पे ऐसे ही छोड़ सकते हैं, ठीक है। और अगर आपका रजिस्ट्रेशन स्लिप आया है, रजिस्ट्रेशन बन गया है और कॉलेज में पहुँच चुका है, तो आप यहाँ पे registration number भरना होगा आपको। और उससे पहले जो पीजी फर्स्ट सेमेस्टर का मार्कशीट जारी हुआ है उसमें चेक कर लीजिएगा कि registration number के जगह पे क्या चीज़ लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये registration number वाले चीज़ उन लोगों को ध्यान देना है जिनका इस बार रजिस्ट्रेशन हुआ है पीजी में, जो दूसरे यूनिवर्सिटी से आए हुए थे इस बार पीजी में रजिस्ट्रेशन करवाए थे, दो सौ या 230 दे के शायद इतना ही fees था रजिस्ट्रेशन का, वो जो है वो रजिस्ट्रेशन स्लिप तो आपके पास होगा ही। तो कॉलेज में जाके पता कर लेना है कि आपका रजिस्ट्रेशन आया है या नहीं आया है, PG SESSION 23-25 का registration number आया है या नहीं आया है, चेक कर लीजिएगा। आया है तो भर लीजिएगा, नहीं आया है तो कुछ नहीं करना है, छोड़ दीजिए। उसके बाद रजिस्ट्रेशन ईयर जिनका इस साल रजिस्ट्रेशन हुआ है वो 2023 लिख दीजिएगा, और रजिस्ट्रेशन इस साल नहीं हुआ है, जो पुराने आदमी है वो तो पहले ही से भरे होंगे, जो पुराने स्टूडेंट हैं मिथिला यूनिवर्सिटी के बीए बीएससी बीकॉम यहीं से किए हुए हैं, उनका registration number भी भरा होगा और रजिस्ट्रेशन ईयर भी भरा होगा, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद ये वाला सिलेक्ट कर लीजिएगा, हाँ या ना है, तो जो भी आपने पहले सेलेक्ट किया हो वही हिसाब से रखा होगा। फिर आपका एड्रेस जो आपने पहले भरा हुआ था वही है, अगर आप चेंज करना चाहें तो चेंज कर सकते हैं, नहीं चेंज करना चाहें तो आप डायरेक्ट यहाँ पे कर सकते हैं सेव एंड कंटिन्यू। डायरेक्ट इस चीज़ पे आपको क्या करना है, क्लिक कर लेना है, सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे एजुकेशनल डिटेल जो है आपका ग्रेजुएशन का डिटेल, ठीक है। तो ग्रेजुएशन आपने जहाँ से किया हुआ था वो कॉलेज का नाम जो भरा हुआ है वही है, फिर बोर्ड यूनिवर्सिटी का कब पास हुए ये सारा चीज़, कितना आपको नंबर मिला ये सारा चीज़ वही है। तो अगर आपको दे, देखने में मतलब अगर दे, आप देखें कि कुछ गलत है तो उसको आप सही कर लीजिएगा। उसके बाद यही बस ग्रेजुएशन का डिटेल भरना है और अपना सब्जेक्ट भरना है कि किस सब्जेक्ट से किए हुए हैं, बस वही भरना है, ठीक है। उसके बाद ये अदर वाला छोड़ दीजिए, अगर कोई कोर्स आप अलग से किए हुए हैं तो भरिए, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पे क्या करना है, सबमिट एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। सबमिट एंड कंटिन्यू पे क्लिक कीजिएगा, ओके कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे फोटो और सिग्नेचर दिखाएगा। अगर पहले से जो फोटो सिग्नेचर दिखा रहा है वो अगर आपको ठीक लग रहा है, क्लियर फोटो होना चाहिए, अगर क्लियर फोटो है तो छोड़ दीजिए, आपको कुछ नहीं करना है। सेव एंड प्रोसीड पे आपको क्लिक करना है। अगर क्लियर फोटो नहीं है तो आपको क्या करना है, चूज फाइल पे क्लिक करके यहाँ से फोटोज अपलोड कर देना है और यहाँ से सिग्नेचर अपलोड कर देना है। सिग्नेचर का बैकग्राउंड जो है वो वाइट रखिए, यहाँ पे लिखा हुआ है signature must be on white background using black या ब्लू इंक पेन, ठीक है। तो जो भी आपका सिग्नेचर होगा उसका बैकग्राउंड क्या रखना है, वाइट ही रखना है, ऐसा जो है वो यहाँ पे लिखा हुआ है क्लियरली, आप देख सकते हैं। तो सेव एंड प्रोसीड पे क्लिक करेंगे फोटो सिग्नेचर का काम खत्म होने के बाद। उसके बाद आता है आपका सब्जेक्ट चुनने के बाद, जिसमें जो है वो कन्फ्यूजन हो सकता है। कन्फ्यूजन क्या होगा, आप एक बार सेलेक्ट कीजिएगा तो नहीं आएगा, दूसरा सेलेक्ट कीजिएगा तो आ जाएगा। तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे सेलेक्ट अपना सब्जेक्ट सेलेक्ट करना है। तो देखिए यहाँ पे दो ऑप्शन दिखाई दे रहा है, MA Hindi S M zero two, M A Hindi second semester. जो भी आपका सब्जेक्ट है उसके हिसाब से देगा। हिस्ट्री है तो हिस्ट्री दिखाई देगा, MSC zoology, MSC physics, जो भी है आपका उस तरह से यहाँ पे ऐसे ही ऑप्शन दिखाई देगा। इसमें आपको क्या करना है, सेकेंड वाला ऑप्शन चूज़ करना है, ठीक है। ये जो सेकेंड सेमेस्टर लिखा हुआ है ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है। इसमें आपका जितना पेपर होता है और जितना पेपर का नाम है वो सारा चीज़ डिटेल इसमें आ जाएगा। तो इस पर हम लोग क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद कुछ टाइम लोडिंग होगा अगर इंटरनेट स्लो है तो, और इस तरह से आपका सारा सब्जेक्ट आ जाएगा। इसमें कुछ नहीं करना, छेड़खानी नहीं कीजिएगा, ठीक है। अगर इसमें आप लोग कुछ भी टिक विक कर दिए, कुछ भी यहाँ पे जैसे टिक लगा हुआ है, इस पर छूना ही नहीं है, इसको कुछ मत कीजिए, नहीं तो जब आप प्रिंट निकालिएगा तो इसमें से कोई सब्जेक्ट हो सकता है आपको वहाँ पर नहीं दिखाई दे, आप परेशान हो जाए, ठीक है। लेकिन उससे कुछ होता तो नहीं है, लेकिन आप जो है वो क्या कर सकते हैं, इसमें कुछ करना नहीं है, बस यहाँ पे क्या करना है, सेकेंड सेमेस्टर सेलेक्ट करना है और आगे बढ़ना है। यहाँ पे आपको क्या करना है, ऑप्शनल पेपर दिखा दे, दिखाई दे रहा है। यहाँ पे पहले गिनती कर लीजिएगा क्या क्या है, C C five, C C six, C C seven, C C eight, C C nine. ये आप लोग आपका हो गया मेन पेपर, ठीक है, ये आपका हो गया मेन पेपर। उसके बाद आता है आपका S E C paper. S E C paper क्या होता है, एस ई सी पेपर आप लोगों का जो है वो ऑप्शन दिखाई देगा, ठीक है। एस ई सी पेपर में यहाँ पे देखिए क्या क्या हुआ। एस ई सी पेपर में इन्वायरमेंटल लॉ एंड पॉलिसी है, कंप्यूटर एंड आईटीसी है और यौगिक साइंस है। अब इसको ध्यान से देख लीजिएगा सब्जेक्ट सेलेक्ट के बारे में। तो सबसे ज़्यादा जो स्टूडेंट सेलेक्ट करते हैं या फिर साइंस और आर्ट्स के स्टूडेंट हैं वो environmental law and policy select कर लेंगे और यौगिक साइंस, इन दोनों में से कोई सेलेक्ट कर लेंगे। साइंस और आर्ट्स वाले स्टूडेंट यानी MA और MSc वाले स्टूडेंट ज़्यादातर आपको क्या करना है, यौगिक साइंस सेलेक्ट करना है, नहीं तो ये वाला सेलेक्ट करना है। तो ज़्यादातर जो स्टूडेंट होते हैं वो यही सेलेक्ट करते हैं। कुछ स्टूडेंट साइंस वाले होते हैं वो यौगिक साइंस सेलेक्ट कर लेते हैं। और ये वाला ऑप्शन सिर्फ कॉमर्स वाले स्टूडेंट चूज़ करेंगे, ठीक है। अगर नहीं भी करते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। ये वाले ऑप्शन जो है वो अगर चूज़ भी करना होगा किसी को तो वो कॉमर्स वाले के लिए, MCOM वाले के लिए होगा, ठीक है। तो ये इसमें जो है वो आपको बस ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट, नाइन्टी परसेंट स्टूडेंट जो है वो इन्वायरमेंटल लॉ एंड पॉलिसी ही चूज़ करते हैं। इसमें जो है वो आपको जो गेस पेपर भी आसानी से मिल जाता है, हिंदी इंग्लिश मीडियम ये सारा चीज़ वो अलग कहानी है, ठीक है। तो इसमें आपको क्या करना है, आर्ट्स से हैं तो ज़्यादातर स्टूडेंट जो है वो इन्वायरमेंटल लॉ एंड पॉलिसी ही ले लीजिएगा, इसमें ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं है। यौगिक साइंस अगर साइंस वाले हैं तो ले लीजिए, अगर नहीं भी लेना है तो आप डायरेक्ट ये ले लीजिए, ये दोनों में से आप कोई भी ले सकते हैं, ये छोड़ दीजिए सिर्फ कॉमर्स वाले के लिए, ठीक है। तो ये हो गया सब्जेक्ट सिलेक्शन के बारे में। उसके बाद आपको क्या करना है, ये सेव हो जाएगा। सेव होने के बाद आपको देखिए प्रीव्यू दिखाई देगा, जो भी आपने फॉर्म भरा, जो भी जितना भी आपका फॉर्म में डिटेल है वो सारी चीज़ आपको दिखाई देगा। अगर डिटेल सही लगे तो आगे बढ़िए पेमेंट के लिए, अगर डिटेल सही नहीं लगे तो फिर से फॉर्म को भर लीजिए, ठीक है। उसके बाद पेमेंट कीजिए। और बात कर लेते हैं कि पेमेंट कितना होगा। तो देखिए पेमेंट आपको पाँच सौ फिफ्टी सेवन, फाइव फिफ्टी सेवन, पाँच सौ सत्तावन से लेके छः सौ तक इतना आप जो है वो लेके चलिए कि आपको पेमेंट लग जाएगा। अगर आप दुकान पे जाते हैं तो सौ रुपये एक्स्ट्रा लगेगा, वो तो कहने वाली बात है ही नहीं। उसके बाद आपको क्या करना है, प्रिंट निकालने के बाद एक प्रिंट जो है वो आपको, एक कॉपी जो है वो आपको अपने पास रखना है और दूसरे कॉपी अपने कॉलेज में जमा कर देना है। कोई भी चीज़ जब कॉलेज में जमा करते हैं तो उसका एक कॉपी अपने पास रखते हैं, ये एक स्टूडेंट का आदत होना चाहिए। तो PG सेकेंड सेमेस्टर सेशन तेईस पच्चीस का एग्ज़ाम फॉर्म कैसे भरेंगे वो आपको बता दिया गया है। रेगुलर एक्स रेगुलर सभी के लिए बता दिया गया है, ठीक है। एक्स रेगुलर वाले जो यहाँ पे सब्जेक्ट आएगा उसमें आपको क्या करना है, बस वही सब्जेक्ट चूज़ करना है जो आप, जिसका आप एग्ज़ाम देना चाहते हैं। मतलब कि जो जिस सब्जेक्ट में आपका नंबर कम था, फेल हो गए थे, पास नहीं हुए थे, प्रमोटेड है, तो जिस वजह से प्रमोटेड है, जिस सब्जेक्ट की वजह से, बस वही सब्जेक्ट यहाँ पे सेलेक्ट कीजिएगा। उसके बाद आप आगे ऐसे ही बढ़ सकते हैं, ठीक है। तो फिलहाल अगर कोई डाउट होता है सेकेंड सेमेस्टर फॉर्म भरने से रिलेटेड तो आप इंस्टाग्राम या फिर कमेंट कर सकते हैं। Instagram ID at the rate L N M U notes पे डिस्क्रिप्शन में सारा आईडी लिंक वगैरह सारा जो हुआ आपको मिल जाएगा। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में अगले अपडेट के साथ LNMU Notes के यूट्यूब चैनल पे।